My subscriber versus me and ये एक मिनी शॉर्ट बैटल होने वाली है तो इसे लॉन्ग वीडियो के साथ कंपेयर ना करें। तो रूल्स है कि one legendary and one mega evolve Pokemon no mythical and no same Pokemon तो मेरे SUBSCRIBER के POKEMON टीम में है Ash Greninja Ash Sceptile Ash Charizard Mega Lucario Ash Infernape and Arceus तो यह है मेरे SUBSCRIBER की POKEMON टीम और मेरी POKEMON टीम में है Mewtwo Salamence Misty का Gyarados Gigantamax Charizard Zapdos and Okidogi तो यह है मेरी POKEMON टीम तो पहली बैटल होंगी ऐश ग्रेनिंजा वर्सेस म्यूटू के बीच एंड डेफिनेटली ऐश ग्रेनिंजा एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल POKEMON है, लेकिन वो डेफिनेटली म्यूटू को नहीं हरा सकता तो इस बैटल को जीतेगा म्यूटू। तो दूसरी बैटल होंगी मेगा सेलेमेंस वर्सेस ऐश के ज़ेप्टाइल के बीच एंड डेफिनेटली यहाँ पर सेलेमेंस के पास मेगा एवोल्यूशन है तो इस बैटल को जीतेगा मेगा सेलेमेंस। तो तीसरी बैटल होंगी ऐश के चारिजार्ड वर्सेस मिस्टी के गैरेडोस के बीच एंड डेफिनेटली यहाँ पर गैरेडोस के पास टाइप एडवांटेज है, लेकिन ऐश का चारिजार्ड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है मिस्टी के गैरेडोस से तो इस बैटल को जीतेगा ऐश का चारिजार्ड। तो नेक्स्ट बैटल होंगी Mega Lucario versus Gigantamax Charizard के बीच एंड डेफिनेटली यहाँ पर जाइगेंटामैक्स चारिजार्ड के पास टाइप एडवांटेज है एंड वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है मेगा लुकारियो से तो इस बैटल को जीतेगा जाइगेंटामैक्स चारिजार्ड। तो नेक्स्ट बैटल होंगी इन्फर्नेब वर्सेस ज़ैपडोस के बीच एंड मैं मानता हूँ कि इन्फर्नेब एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल POKEMON है, लेकिन वो लेजेंडरी POKEMON ज़ैपडोस को नहीं हरा सकता तो इस बैटल को जीतेगा ज़ैपडोस। तो फाइनल बैटल होंगी आरसीएस वर्सेस ओकीडोकी के बीच एंड डेफिनेटली यहाँ पर आरसीएस जो है POKEMON वर्ल्ड का गॉड है तो इस बैटल को जीतेगा आरसीएस। तो आज के इस मिनी बैटल का विनर हूँ मैं एंड मैं शॉर्ट आउट देना चाहूँगा ड्रैगन शॉट्स को, जिन्होंने इतनी ज़्यादा अमेजिंग टीम भेजी। एंड मैं भी गाइस आरसीएस जो है एक MYTHICAL POKEMON है एंड रूल थे कि नो MYTHICAL POKEMON तो मैं बस बता रहा हूँ। देन मिलते हैं हमारे SUBSCRIBER VS ME के एपिसोड नंबर 16 के अंदर।